हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं बहुत ही अच्छे होंगे दोस्तों। तो आज की इस वीडियो में आपको सूर्या कंपनी का 9 वाट LED bulb को रिपेयर करके आपको दिखाने वाला हूं। इस bulb में ये फॉल्ट है कि ये हमारा ब्लिंक कर रहा है। तो आप किसी भी LED bulb को ब्लिंक करते हुए आप देखते हैं तो उस bulb को बहुत ही ईजी तरीके से एक मिनट में आप इसको रिपेयर कर सकते हैं। आप वीडियो देखते देखते ही इसको रिपेयर कर पाएंगे। हमारा इस वीडियो में इतना ज़्यादा आपको नॉलेजेबल मिलने वाला है, क्योंकि देखिए मैं आपको हर एक चीज़ आपको रियल तरीके से दिखा देता हूं ताकि आप अपने घर के LED bulb को ट्राई करके ज़रूर देख लेना, और अगर आपका रिपेयरिंग अगर नहीं हुआ तो कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों।
यहाँ पे
देखिए मैं आपको सबसे पहले इस bulb को यहाँ पे मैं चेक करके दिखाता हूँ। ये हमारा सीरीज बोर्ड का होल्डर, और इस सीरीज बोर्ड का होल्डर में यहाँ पर मैं आपको लगा के दिखाता हूँ। इस bulb में ऐसा प्रॉब्लम है, क्या आपके घर का bulb इसी तरह से हो रहा है? तो गौर से देख लीजिएगा। यहाँ पे मैं आपको क्लियर तरीके से आपको दिखा रहा हूँ। पहले फॉल्ट देख लीजिएगा, उसके बाद में आपको रिपेयरिंग समझ में आ जाएगा आपको हंड्रेड परसेंट। चलिए यहाँ पे मैं आपको इस होल्डर से निकाल देता हूँ और आपको इसका डिफ्यूज़र खोलने का तरीका दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए मेरा ये टूल्स है, और इस टूल्स को देखिए मैं यहाँ पे ये हमारा डिफ्यूज़र हाउसिंग और यहाँ पे बी ट्वेंटी टू कैप है। यहाँ पे हमारा सर्किट ख़राब है या फिर आपका ड्राइवर सर्किट ख़राब है या फिर हमारा डिफ्यूज़र से हमें खोलने से पता चल जाएगा हमारा एम सी पी सी भी ख़राब है। वो दो चीज़ आपको मैं बताने वाला हूं, और दोनों चीज़ों से आप किस तरह से रिपेयर कर सकते हैं, दो तरीके आपको भी बताने वाला हूं रिपेयर करने का। तो यहाँ पे देखिए इस जगह जॉइंट जो होता है, इस जॉइंट में देखिए आपको इस तरह से प्रेस करते हुए जाना है, आपका LED bulb खुल जाएगा। देखिए ये होता है आपके घर में चाकू छुरी जो भी मिलता है उससे भी आप कर सकते हैं बड़े आराम तरीके से। देखिए यही सब है मेरा, देख सकते हैं टूल्स। ये टूल्स बहुत ही इजी तरीके से इस तरह से खोल देता है, ताकि आपका गम लगा रहता है, सिलिकॉन लगा रहता है, कुछ भी लगा रहता है। देखिए इसमें लगा हुआ था, तो ये आपका बड़े ही आसान तरीके से खुल जाएगा। तो इस तरह से देखिए इसमें खोलने के बाद में ये दिखाई देता है आपको इस तरह का LED bulb में। जो गारंटी वाला bulb होगा उसी में इस तरह का दिखाई देगा, ये ज़रूर ध्यान में रख लीजिएगा। अब लेके आते हैं इसको सीरीज बोर्ड का होल्डर को, और दोबारा इसको यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए तो यहाँ पर हो रहा है हमारा इस तरह का प्रॉब्लम। देखिए ये प्रॉब्लम को सॉर्ट करने के लिए आपको क्या करना होगा, ये हमारा देख सकते हैं ये ट्यूजर है, ये हमारा देख सकते हैं ये कवर वाला है, ये कवर वाला आप ले लीजिएगा, या फिर आपका इस तरह से खुला वाला ट्यूजर है तो इसमें देखिए आप पन्नी कर लीजिएगा, उसके बाद में ही कीजिएगा, अन्यथा आप मत कीजिएगा, बिजली लगने का शौक लग सकता है, बहुत ही ज़्यादा खतरा हो सकता है, इसलिए आप ध्यान से कीजिएगा। जब भी कीजिएगा ध्यान से कीजिएगा, पर ज़रूर ट्राई करके देख लेना अपने घर के bulb को रिपेयरिंग करने के लिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह का ट्रीजर लेने के बाद में क्या कर सकते हैं, इसको यहाँ पे देखिए जो भी S M D L E D यहाँ पे देख रहे हैं, इस S M D L E D को एक एक करके आपको चेक कर लेना है कि दोनों एक एक S M D L E D को दोनों पॉइंट में आपको इस तरह से देखिए टच करते हुए जाना है।
तो देखिए इस तरह से करेंगे तो इस तरह से देखिए यहाँ पे ब्लिंकिंग कर रहा है। तो ये प्रॉब्लम इस एलईडी में है। देखिए अब देखिए यहाँ पे ये जल रहा है, बस इतना सा करना है, देख सकते हैं। अब ये चेक हो गया। अब इस तरह से देखिए एक बार कंफर्म कर लिए। अब दोबारा जो इसको लगाएंगे तो ये दोबारा जलता है या नहीं ये देख लीजिए। अब दोबारा लगाने के बाद में देखिए ये प्रॉब्लम इसमें फिर से क्रिएट हो चुका है। तो एक प्रॉब्लम ये इस तरह से होता है जो ब्लिंकिंग करता है। तो ब्लिंकिंग करता है तो इसको देखिए हम इसका वोल्टेज को पहले मेजर करेंगे, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ मैं। तो यहाँ देखिए डी सी टू हंड्रेड के रेंज में मैंने सेट कर लिया है मल्टीमीटर को चेक करने के लिए। तो यहाँ पे देखिए प्लस और माइनस इसका आउटपुट वोल्टेज को चेक करेंगे तो देख सकते हैं हमारा कितना वोल्टेज आउटपुट हो रहा है। आप देख सकते हैं हंड्रेड प्लस हमारा वोल्टेज आउटपुट हो रहा है। आप देखिए नौ वाट का led bulb को जलने के लिए कम से कम 80 वोल्ट अगर मिल गया तो आसानी से वो जल जाता है। पर यहाँ पे देखिए हमारा 100 प्लस वोल्टेज यहाँ पे आउटपुट मिल रहा है। तो इसमें देखिए इसमें किसी भी तरह का वोल्टेज में कोई कमी नहीं है। इस bulb में देखिए इसका एम सी पी सी बी में प्रॉब्लम है। तो ये तरीका होगा, एक पहला तरीका हो गया जो आपको इस तरह से फॉल्ट को फाइंड कर सकते हैं। अब तो देखिए ये प्रॉब्लम जो होता है, एक S M D L E D ख़राब हो जाता है और उसके बाद में दूसरा S M D L E D ख़राब होता है। दो एल ई डी ख़राब होने के कारण से ये प्रॉब्लम आने लगता है। इसमें हमारा वोल्टेज सही है फिर भी ये हमारा नहीं जल रहा है। तो इसका कारण ये हो सकता है जिस भी एल ई डी हमारा ख़राब है उस S M D L E D को आपको तोड़ देना है। अब इसमें देखिए ये वाला S M D L E D यहाँ पे ख़राब है तो इसको देखिए इस तरह से मैंने इसको तोड़ दिया। अब देखिए जो सबसे ज़्यादा ख़राब दिखाई देता है उसको आपको तोड़ लेना है। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा सोल्डिंग करके आपको जला के भी दिखा देता हूँ। तो देखिए आपको इस तरह से सोल्डिंग कर देना है और देखिए इस तरह से आपका जलेगा सोल्डिंग कर देंगे तो। तो ये हो गया सोल्डिंग करके जलाने का एक तरीका हो गया। अगर आपके घर में इमरजेंसी पड़ जाता है तो जिस भी एलईडी हमारा जल चुका है उस एसएमडी एलईडी को तोड़ दीजिएगा और उसको दोनों पॉइंट को आपस में शॉर्ट कर दीजिएगा तो जल जाता है। लेकिन ये आपका जलेगा कुछ समय के लिए ही। देखिए अब इसमें जो दूसरा वाला एसएमडी एलईडी ख़राब है उसके कारण से ये प्रॉब्लम आ रहा है फिर से। देखिए पर जल रहा है ज़रूर। अच्छी तरीके से इसको साल भर जलाने के लिए या फिर छः महीने साल भर जलाने के लिए इसको क्या करना होगा ये मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले देखिए इसमें दो वायर जुड़ा हुआ है, इस दोनों वायर को आपको यहाँ से डिसोल्डिंग करके निकाल देना है। इस तरह से आप सोल्डिंग आयरन की सहायता से कर सकते हैं या फिर आप अपने घर में देखिए गैस होगा तो गैस में एक लोहे का टुकड़ा या फिर देख सकते हैं किसी भी कील को गर्म करके इस तरह से इसको डिसोल्डिंग कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए मैं क्या करता हूँ, इसमें जो लगा है इस दोनों वायर को मैंने यहाँ से डिसोल्डिंग कर दिया हूँ। अब इसमें सिलिकॉन लगा है, इस सिलिकॉन लगा हुआ इसमें देखिए इसको निकाल देता हूँ इस तरह से। देखिए अब देखिए ये वाला M C P C B को मैंने यहाँ से चेंज कर दे रहा हूँ ताकि हमारा led bulb जो है छः महीने साल भर के लिए जले, ताकि ये झंझट दोबारा हमें प्रॉब्लम देखने को ना मिले। तो इसके लिए देखिए मैं यहाँ से निकाल दिया और ये देखिए हमारे पास में इस तरह से नया M C P C B देखिए मार्केट में मिल जाता है। आप इसको पाँच से सात रुपये में परचेस कर सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक के शॉप में, या फिर आप ऑनलाइन भी जा सकते हैं, कहीं से भी आप परचेस कर सकते हैं, देख सकते हैं ऑनलाइन आप ट्राई कर सकते हैं। अब देखिए ये प्लेट जो है पूरी तरीके से इस तरह से आपको इकट्ठे मिलते हैं। आपको एक एक छोटा छोटा पीस इसमें से कर लीजिएगा। आप जितना पीस चाहिए उतना पीस आप इसको मार्केट से परचेस कर सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक के शॉप से। अब देखिए ये परचेस कर लिया। अब उसके बाद में देखिए ये हीटसिंक का कंपाउंड ये परचेस कर लीजिएगा। ये जहाँ पे परचेस कीजिएगा वहाँ पे ये भी मिल जाएगा। अगर ये दोनों चीज़ आप परचेस कर लेते हैं तो आप led bulb को ब्लिंकिंग की समस्या, जितने भी led bulb होते हैं उसको बड़े ही आसान तरीके से आप उसको घर पे ठीक कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए इसको मैं इस जगह पे आपको फिट करके दिखा देता हूँ। अब इसमें ये प्रॉब्लम है कि जब भी हम दोबारा करते हैं तो इसमें एक स्क्रू की ज़रूरत होता है। अब स्क्रू यहाँ पे देखिए लगाने के लिए देखिए यहाँ पे होल यहाँ पे बना हुआ है पहले से। अगर आप सिलिकॉन से लगाते हैं तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है स्क्रू की। अगर आप स्क्रू दोबारा लगाएंगे तभी जाके ये बैठेगा। तो इसको देखिए क्या करना है आपको, ये हीटसिंक का पेस्ट है, इसको लगाने का ये फ़ायदा होता है कि आपका led bulb ज़्यादा दिन तक जलेगा, हीट होके ख़राब नहीं होगा तुरंत। इसके लिए इसको लगाया जाता है, बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप इसको नहीं लगाते हैं तो आपका S M D L E D जो है वो जल्दी गर्म होके ख़राब हो जाते हैं। इसलिए इसको लगाते हैं। देखिए इसका लगाने का कारण यही है, अगर आप इसको नहीं लगाते हैं तो आपका ख़राब हो जाता है, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। आपको इसको लगाने में किसी भी तरह का कोई कंजूसाई मत कीजिएगा, आप इसको लगा दीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे इस तरह से देखिए छोटा-छोटा स्क्रू आपको मिल जाएगा देखने को। आप किसी पुराने led bulb में भी देख सकते हैं इस तरह से स्क्रू यहाँ पे लगा रहता है। जब आप सिलिकॉन लगा रहते हैं तो इसमें स्क्रू देखने को नहीं मिलता है फर्स्ट टाइम। आप जब दोबारा इसको रिपेयरिंग करेंगे तो आपको स्क्रू लगेगा ज़रूर, अगर आप सिलिकॉन से नहीं करेंगे तो। तो देखिए इसी तरह से आप किसी भी पुराने led bulb से भी निकाल सकते हैं, और भी ज़्यादा ख़राब है उस S M D L E D को चेंज करते हैं या उस किसी भी led bulb से निकाल सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए मैं इसको नट को टाइट कर देता हूँ। अगर इस नट को हम टाइट नहीं करेंगे तो हमारा S M D L E D जो है वो हीट होने लगेगा जब ये S M D L E D glow करेगा तब। तो इसको बड़े ही आसान तरीके से इसको टाइट कर सकते हैं और टाइट रहना बिल्कुल ज़रूरी है। अगर आपका टाइट नहीं रहेगा तो इसमें हीट सिंक का ये कंपाउंड जो है ये बैठेगा नहीं। तो देखिए यहाँ पे इस तरह से मैंने इसको टाइट कर दिया। अब टाइट करने के बाद में देखिए इसमें प्लस और माइनस रहता है, इस पॉइंट को देखिए ज़रूर समझ लीजिएगा। तो इसमें देखिए इस साइड हमारा प्लस है, इस साइड हमारा माइनस है। तो प्लस और माइनस को देख लीजिएगा, मैं यहाँ पे आपको सोल्डिंग करके भी दिखा देता हूँ और आपको लाइव यहाँ पे तुरंत चेक करके आपको दिखा रहा हूँ मैं।
देखिए आपको सोल्डिंग अच्छी तरीके से कर देना है, एक दूसरे से इधर उधर शॉर्ट नहीं करना है, बिल्कुल अच्छी तरीके से सोल्डिंग कर देना है। अब देखिए मैंने इसको सोल्डिंग कर दिया इस जगह पे। अब सोल्डिंग होने के बाद में देख सकते हैं इसका लुक आप इस तरह से देखेंगे, इसमें कोई डाउट नहीं रहेगा। अब इसको देखिए मैं सीरीज बोर्ड का होल्डर लिया हूँ, अब इसी होल्डर में आपको चेक करके जला के दिखाता हूँ। देख सकते हैं आप वीडियो देखते देखते इसको रिपेयरिंग कर लेंगे बड़े ही आराम तरीके से। अगर ये तरीका अगर आप करके देख लीजिएगा, अगर नहीं होता है रिपेयरिंग तो फिर कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों, मैं आपको पूरी तरीके से हेल्प करने का कोशिश करूँगा दोस्तों। तो देख सकते हैं मैंने इसको रिपेयर कर लिया हूँ। अब इसका डिफ्यूज़र को भी यहाँ पे मैं लगा देता हूँ। अब दोबारा इसको मैं चेक करके दिखा देता हूँ, देख सकते हैं। अब देखिए एक अच्छा एलईडी bulb को चेक करके दिखाता हूँ और जो मैंने अभी रिपेयरिंग किया उस led bulb को भी दिखाता हूँ। देखिए देखिए दोनों में कितना ज़्यादा रोशनी में डिफरेंस है, देख सकते हैं। देखिए देख सकते हैं कुछ इस तरीके से यहाँ पे रिपेयर कंप्लीट तरीके से हो जाता है। साल भर छः महीने आपका आराम से जलेगा, कोई टेंशन नहीं होगा। ये रियल तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आपको किसी भी शॉर्ट वीडियो के चक्कर में आप पड़े रहेंगे, इधर उधर अगर आप टाइम पास करते रहेंगे तो आपका कोई मतलब नहीं बनता है। अगर आप एक वीडियो देख लेते हैं तो आपका LED bulb repairing कंप्लीट सीख जाएंगे। तो देखिए किसी भी led bulb को इसी तरह से आप रिपेयरिंग कर सकते हैं। हर एक चीज़ आपको मार्केट में उपलब्ध है। आपका जो भी सामान ख़राब हो चुका है उसको परचेस करके लाइएगा और रियल तरीके से आप रिपेयर करना सीख जाएंगे। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा दोस्तों। तो हमारे वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इसी तरह का वीडियो आपके लिए हर रोज़ लेके आते रहता हूं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों हमारा इस वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में, अपने व्हाट्सएप ग्रुप में ज़रूर शेयर करना, ताकि वो भी इस वीडियो को देख करके रिपेयर सीख सकें दोस्तों। और हमारे इस वीडियो को आप कौन सी शहर से देखते हैं, अपने प्यारे से शहर का नाम कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। किसी भी तरह का कंजूसाई बिल्कुल मत कीजिएगा दोस्तों। मैं आप सभी लोगों को थैंक्स करूंगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए हमारा वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। देख सकते हैं यहाँ पे, टेक केयर दोस्तों।